हाथ में डाल के वॉमिटिंग करना, ऐसी गोली खा लेना जिससे वज़न कम हो जाए, ऐसी गोली खा लेना जिससे दस्त लग जाए, ऐसी दवा ले लेना जिससे पेशाब लग जाए, या बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करना। अगर वेट ज़्यादा है तो इसका मतलब Binge Eating Disorder होगा, वेट नॉर्मल है तो Bulimia Nervosa होगा, और अगर वेट कम है तो Anorexia Nervosa होगा। और ट्रीटमेंट में साइकोथेरेपी, मेडिसिन या इवन हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत पड़ सकती है। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे ईटिंग डिसऑर्डर्स की। ईटिंग डिसऑर्डर्स तीन कैटेगरी में हो सकते हैं। एक Binge Eating Disorder हो सकता है, एक Bulimia Nervosa हो सकता है, एक Anorexia Nervosa हो सकता है, और वज़न ज़्यादा होने की वजह से Metabolic Syndrome भी हो जाता है। इन सब के लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जो डिटेल में आप वीडियोस देख सकते हैं। तो अगर हम Binge Eating Disorder की बात करें सबसे पहले, तो binge eating disorder, bulimia nervosa और Anorexia Nervosa, इन तीनों में डिफ्रेंशिएट करने का सबसे आसान तरीका क्या है? सबसे आसान तरीका यह है कि Anorexia Nervosa में जो वज़न है वो जितना होना चाहिए उससे कम होगा, Bulimia Nervosa में वज़न उतना ही होगा जितना होना चाहिए, Binge Eating Disorder में वज़न जो है वो काफ़ी ज़्यादा होगा और उसकी वजह से Metabolic Syndrome भी हो जाएगा। और Metabolic Syndrome में पांच चीज़ें होती हैं। एक तो वज़न ज़्यादा होगा, एब्डोमिनल ओबेसिटी, तोंद निकल आएगी, उसकी वजह से ब्लड प्रेशर होगा, शुगर के चांसेस होंगे, और लिपिड प्रोफाइल में उनका ट्राइग्लिसराइड बढ़ जाएंगे और जो है एचडीएल जो है वो कम हो जाएगा। बिंज ईटिंग में Eating Disorder का नाम से ही हम समझ सकते हैं, बिंज का मतलब है कम समय में ज़्यादा काम करना, तो दो घंटे के अंदर ही इतनी कैलोरीज खा लेना जितना आमतौर पे हम नहीं खाते, तो और उन कैलोरीज को कंट्रोल नहीं कर पाना, बिल्कुल भी आउट ऑफ कंट्रोल। आपको पता है कि ऐसा नहीं करना चाहिए, फिर भी आप लगातार वैसे ही करते जा रहे हैं। तो एक तो जल्दी जल्दी खाना, ऐसा नहीं कि स्वाद लेके खाना, जल्दी जल्दी खाना, अपने आप को रोक नहीं पाना, अकेले में खाना, एम्बेरसमेंट होना, ये सारे जो चीज़ें हैं आपको Binge Eating Disorders में मिलेंगी और इन तीनों में सबसे कॉमन यही है। उसके बाद अगर हम बात करें Bulimia Nervosa की, तो Bulimia Nervosa, Anorexia Nervosa में जो है दोनों में बिंज होती है, लेकिन Bulimia Nervosa में वज़न जो है बिल्कुल नॉर्मल रहता है। तो बिंज पैटर्न होगा जो बिंज ईटिंग में हमने ऑलरेडी डिस्कस किया, साथ में कंपनसेटरी बिहेवियर होगा। कंपनसेटरी बिहेवियर का मतलब है ऐसा बिहेव करना जिससे कि आपका बॉडी वेट जो है वो नॉर्मल रहे। तो उसमें क्या होगा, हाथ में डाल के वॉमिटिंग करना, ऐसी गोली खा लेना जिससे वज़न कम हो जाए, ऐसी गोली खा लेना जिससे दस्त लग जाए, ऐसी दवा ले लेना जिससे पेशाब लग जाए, या बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करना और अपने बॉडी को नॉर्मल रेंज में मेंटेन करना, चाहे पहले कभी वज़न ज़्यादा भी रहा हो। बट ऐसे लोग अक्सर मान जाते हैं और इलाज के लिए आ जाते हैं। सबसे मुश्किल होते हैं इसमें Anorexia Nervosa वाले, because वो मानते ही नहीं, उनका वज़न कम होता है फिर भी वो मानने के लिए तैयार नहीं होते कि उनका वज़न कम है, और उनमें दोनों टाइप्स हो सकते हैं। रिस्ट्रिक्टिव टाइप भी हो सकता है कि वो बहुत कम खाना खाते हैं, इसकी वजह से उनका वज़न कम रहता है, फिर भी उनको खौफ रहता है कि उनका वज़न ना बढ़ जाए, जिसकी वजह से काफ़ी सारी मेडिकल कॉम्प्लिकेशंस भी आती हैं जिसको वो नज़रअंदाज कर देते हैं। तो इन शॉर्ट में अगर समराइज़ करूं तो आप सारे लोगों लिंक मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जो आप देख लीजिएगा। वज़न एक तरीका है जिससे आप पता लगा सकते हैं एज ए साइकोलॉजी या साइकेट्री के स्टूडेंट कि क्या उनसे प्रॉब्लम हो सकती है। अगर वेट ज़्यादा है तो इसका मतलब Binge Eating Disorder होगा, वेट नॉर्मल है तो Bulimia Nervosa होगा, और अगर वेट कम है तो Anorexia Nervosa होगा। और ट्रीटमेंट में साइकोथेरेपी, मेडिसिन या इवन हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत पड़ सकती है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, धन्यवाद।